प्यारे बच्चों, आज की क्लास में अपन पढ़ेंगे पाठ एक, सम्बन्ध एवं फलन की प्रश्नावली एक दशमलव चार। ये प्रश्नावली द्विचर संक्रिया या द्विआधारी संक्रिया के प्रश्नों पर आधारित है। अब इसमें जो एनसीईआरटी या राजस्थान बोर्ड की जो किताब है उसके कुछ महत्वपूर्ण सवालों का समावेश किया गया है। देखते हैं बेटा, यहाँ पर सबसे पहले यह है प्रश्न नंबर एक। प्रश्न नंबर एक में क्या कह रहा है कि अपने को इस संक्रिया में ये बताना है कि साहब ये संक्रिया जो है ये द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। मतलब अपने को यहाँ पर इस संक्रिया में ये जांच करनी है कि ये संक्रिया द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। अब द्विआधारी संक्रिया की जांच के लिए क्या करना पड़ता है, आपने पहली क्लास में पढ़ा होगा क्या कि साहब अवयव ए किसी समुच्चय एस से लिया गया, अवयव बी वो भी समुच्चय एस से लिया गया, और संक्रिया कराने के बाद जो अवयव प्राप्त हुआ अगर वो भी समुच्चय एस में विद्यमान है तो संक्रिया द्विआधारी संक्रिया कहलाती है। इस बात की जांच करते हैं। तो यहां पर पहले कह रहा है ये कि Z प्लस में ए संक्रिया बी बराबर है ए माइनस बी, ऐसे परिभाषित है। क्या ए माइनस बी यानी कि ए में से बी को घटाओ। अब यहां पर Z प्लस है ना, ये Z के ऊपर धन का चिन्ह लगा हुआ है, इसका मतलब यह है कि यह है धनात्मक पूर्णांकों का समुच्चय। क्या है बेटा? धनात्मक पूर्णांकों का समुच्चय। आते हैं साहब मैदान में, अपन आए साहब पहला प्रश्न हल करने। पहले प्रश्न में क्या है साहब दिया है, क्या दिया है मेरे लाल कि एक संक्रिया दे रखी है, ए संक्रिया बी बराबर है ए माइनस बी, और ये कहां पर है, ये है Z प्लस में, यानी कि धनात्मक पूर्णांकों के समुच्चय में। अब यहां पर मेरे को ये बताना है कि क्या ये संक्रिया द्विआधारी संक्रिया है। तो मैंने क्या काम करा कि साहब ए बराबर ले लिया कितना, एक, ये ले लिया था, और ये कहां पर विद्यमान है बेटा, ये Z प्लस में है। देखो आप ए बराबर एक लिया और ये कहां पर विद्यमान है, Z प्लस में, धनात्मक पूर्णांक में। ऐसे ही मैंने B बराबर B बराबर ले लिया मैंने तीन, और ये भी कहां पर विद्यमान है, Z प्लस में।
अब संक्रिया ये कहती है कि ए स्टार बी, ठीक है, ए संक्रिया बी बराबर है किसके, ए माइनस बी के। अब ए की जगह एक और अगर इसको मैं कराऊं तीन के साथ में, एक और तीन के बीच में संक्रिया कराने पर एक माइनस तीन, अगर एक में से तीन को घटाएंगे तो यहां पर आता है बेटा माइनस के दो, ठीक है। अच्छा, ये धनात्मक पूर्णांकों के समुच्चय में होगा तो आपको देखते ही पता चल रहा है कि ये धनात्मक पूर्णांकों के समुच्चय में नहीं है। अब ये धनात्मक पूर्णांकों के समुच्चय में नहीं है तो अपन क्या कहेंगे कि अतः जो ये संक्रिया है, अतः ये संक्रिया जो है ये द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया नहीं है, द्विआधारी संक्रिया नहीं है। ये हो गया साहब। अपने को क्या बताना था कि ये संक्रिया जो है द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है, ये पहले प्रश्न। दूसरे में क्या दे रखा है, वही जेड प्लस में, जेड प्लस का मतलब वही धनात्मक पूर्णांकों का समुच्चय। इसमें ए संक्रिया बी बराबर है किसके, ए गुणा बी के, ठीक। तो अपने को ये बताना है कि ये जो संक्रिया है, ठीक, ये द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। इसकी भी जांच करते हैं बेटा, देखें आगे। हाँ भाई, दूसरे प्रश्न में क्या दे रखा है, पहले प्रश्न के दूसरे भाग में दिया है। हाँ भाई दिया है, क्या दिया है मेरे लाल, ये दिया है कि साहब ए संक्रिया बी ये बराबर है ए गुणा बी, ठीक है, ए गुणा बी। और कहां पर है ये साहब, ये है जेड प्लस में। जेड प्लस का मतलब वही धनात्मक पूर्णांकों के समुच्चय में। अब यहां पर आप ए लो साहब कहां से, जेड प्लस से। ए कहां से लो आप, A belongs to Z plus. A जो है वो लिया अपन ने जेड प्लस से, धनात्मक पूर्णांकों के समुच्चय। और बी भी ले लो आप कहां से, जेड प्लस से, ये ले लिया। तो अब जब ये लिया अपन ने तो इनके बीच में संक्रिया कराएंगे, तो ये आया अपने पास में ए संक्रिया बी बराबर ए गुणा बी। और आप ये देखो कि दो धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल, दो धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल जो है वो हमेशा कैसा रहेगा, धनात्मक ही रहेगा। इसका मतलब अगर मैं कोई से भी, कोई से भी धनात्मक पूर्णांक लूं और उनका गुणा करूं तो मुझे जो प्राप्त होगा वो क्या होगा, धनात्मक पूर्णांक प्राप्त होगा। इसका मतलब ये जो संक्रिया है, ठीक है, संक्रिया द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया है, द्विआधारी संक्रिया है। कितना सिंपल सी बात थी, देखो बेटा, द्विआधारी संक्रिया है। क्यों? क्योंकि परिभाषा के अनुसार ए भी मैंने जेड प्लस से लिया, बी भी मैंने जेड प्लस से लिया, और अगर ए गुणा बी भी जेड में है तो इसका मतलब जो दी गई संक्रिया है ये द्विआधारी संक्रिया है। ये हुआ साहब पहला प्रश्न। अब आते हैं अपन दूसरे प्रश्न पर। देखो साहब, दूसरे प्रश्न में क्या कहा जा रहा है, ये कह रहा है कि साहब निम्नलिखित द्विआधारी संक्रिया के लिए, मतलब ये कह रहा है कि ये द्विआधारी संक्रिया तो है, अब अपने को ये बताना है कि ये द्विआधारी संक्रिया क्रम विनिमय तथा साहचर्य है कि नहीं है। क्या बताना है अपने को कि ये क्रम विनिमय और साहचर्य है कि नहीं है। अब आपको याद होना चाहिए कि क्रम विनिमय के लिए क्या होता है, ए संक्रिया बी बराबर होना चाहिए बी संक्रिया ए के। ये तो क्रम विनिमयता का नियम है। फिर साहचर्यता का नियम क्या है साहब, ए संक्रिया बी कोष्टक में और संक्रिया सी बराबर होनी चाहिए ए संक्रिया कोष्टक के अंदर बी संक्रिया सी के, तो अपन कहेंगे कि साहब ये साहचर्य है। अब यहां पर पहले प्रश्न के में क्या दे रखा है कि जेड में, वहां था जेड प्लस में, यहां है जेड में। जेड प्लस और जेड में ये अंतर है। जेड प्लस का मतलब तो धनात्मक पूर्णांकों का समुच्चय और जेड का मतलब होता है पूर्णांकों का समुच्चय। ये जेड से भी प्रदर्शित करते हैं और बड़े वाले आई से भी प्रदर्शित करते हैं। अब यहां पर पहले प्रश्न के लिए आते हैं साहब, ये है अपने पास में दिया है, ठीक है मेरे लाल, क्या दिया है कि साहब ए संक्रिया बी बराबर है ए माइनस बी और कहां पर जेड में, ठीक। अपने को ये बताना है क्या ये क्रम विनिमय है। तो सबसे पहले अपन क्रम विनिमयता की जांच करते हैं। किसकी? क्रम विनिमयता, विनिमयता। अब क्रम विनिमयता की जांच करने के लिए मैंने दो अवयव लिए। कहां से लिए साहब? ए लिया मैंने कहां से? जेड से, और बी भी मैंने लिया जेड से। अब आपको समझाने के लिए ए बराबर मैंने ले लिया एक, जैसे वहां लिया था, और बी बराबर ले लिया दो, ये हो गया। अब ए संक्रिया बी यानी कि ए माइनस बी, ये आ गया ए माइनस बी। अब आप देखो कि एक में से माइनस दो को घटाओगे तो माइनस एक आएगा, ठीक। अब यहां पर अगर मैं बी माइनस ए करूं तो यहां पर क्या हो जाएगा, माइनस कॉमन लेना पड़ेगा।
फिर यहाँ पर देखिए आप, मैंने माइनस कॉमन ले लिया तो ये आ गया बी संक्रिया ए, ठीक है। लेकिन ए संक्रिया बी माइनस बी संक्रिया ए के तो हो सकता है, लेकिन अगर मैं ये कहूं कि ए संक्रिया बी बराबर बी संक्रिया ए के है कि नहीं है, तो साहब ये नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो आप, एक माइनस दो बराबर आ रहा है माइनस एक और दो माइनस एक बराबर एक, तो क्या ये दोनों बराबर हैं? तो ये बराबर नहीं है। अब जब ये दोनों बराबर नहीं है तो ये दोनों भी बराबर नहीं होंगे, तो इसका मतलब ये जो संक्रिया है ये क्रम विनिमय संक्रिया नहीं है। तो यहाँ पर ऐसे लिख देंगे साहब, संक्रिया द्विआधारी, द्विआधारी क्रम विनिमय, क्रम विनिमय विनिमय संक्रिया नहीं है, संक्रिया नहीं है। ठीक है बेटा। अब आते हैं अपन साहचर्य के लिए। अब साहचर्य के लिए क्या देखें साहब, यहीं कर लें। साहचर्यता, साहचर्यता, साहचर्यता की जांच के लिए आपको तीन अवयव लेने पड़ेंगे, और वो भी कहां से, जेड से। तो देखो आप, ए, बी और सी, ये तीनों लिया अपन ने कहां से, जेड से। अब ये कहता है कि साहब ए संक्रिया बी संक्रिया सी, देखना तो इसको अपन कैसे लिखेंगे कि साहब ए संक्रिया और बी और माइनस सी, ये आ गया। ठीक है बेटा। अब यहां पर देखो आप, ये प्रथम अवयव है, ये द्वितीय अवयव है, और संक्रिया क्या है कि ए में से, यानी कि प्रथम अवयव में से द्वितीय अवयव को घटाओ, तो यहां पर ए में से इसको घटाना है, तो ये आएगा माइनस बी और प्लस सी। ठीक है बेटा, ए माइनस बी और प्लस सी। अब इसी प्रकार ए संक्रिया और साहब बी और संक्रिया सी। अब ए और बी में संक्रिया लगाई अपन ने, तो ये आया अपने पास में ए माइनस बी और संक्रिया सी। अब ये प्रथम अवयव बन गया और ये द्वितीय अवयव बन गया। तो यहां पर देखो बेटा, ए माइनस बी और ये माइनस सी, प्रथम अवयव में से द्वितीय अवयव को माइनस कर दिया।
अब कभी इसको देखो और कभी इसको देखो, क्या ये दोनों बराबर दिख रहे हैं? देखो आप, A minus B plus C, A minus B और माइनस सी, यानी कि ये बराबर नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए संक्रिया बी संक्रिया सी बराबर नहीं है किसके, ए संक्रिया बी और संक्रिया सी के। अब जब ये बराबर नहीं है तो अपन क्या कहेंगे कि संक्रिया द्विआधारी, द्विआधारी साहचर्य, साहचर्य संक्रिया नहीं है, संक्रिया नहीं है। ये हो गया बेटा, नहीं है। ये अपने पास में इस पहले प्रश्न की जांच हो गई कि साहब ये क्रम विनिमय और साहचर्य है कि नहीं है। अब दूसरे की देखें साहब, दूसरे में क्या कह रहा है, ये क्यू में, क्यू क्या होता है, परिमेय संख्याओं का समुच्चय। क्यू क्या है बेटा, परिमेय संख्याओं का समुच्चय। क्यू में ए संक्रिया बी बराबर है ए और बी का गुणा करो और उसमें एक जोड़ दो। ए और बी का गुणा करो और उसमें क्या करो बेटा, एक जोड़ दो। ये अपने पास में संक्रिया है। अब इसमें देखते हैं अपन क्रम विनिमयता और साहचर्यता की जांच करने पहुंचे। देखें भाई, यहां पर इसका दूसरा भाग क्या है बेटा, दिया है मेरे लाल, क्या दिया है वो देखते हैं अपन। दिया है साहब ए संक्रिया बी और ए गुणा बी और प्लस ए, ये हो गया साहब, ये संक्रिया। और कहां पर है बेटा ये, ये है क्यू में, क्यू में, ठीक है। अब क्या काम करते हैं अपन कि ए संक्रिया बी बराबर है ए गुणा बी प्लस ए के, ठीक। क्रम विनिमयता की जांच करने जाते हैं साहब। नंबर दूसरे में क्रम विनिमयता, क्रम विनिमयता इसकी जांच करने गए साहब। तो अपन ने क्या काम करा, दो अवयव लिए साहब, ए और बी, और कहां से लिए बेटा, क्यू से। अब ए संक्रिया बी बराबर है ए गुणा बी और प्लस, अगर मैं इसको बी गुणा ए लिख दूं तो कोई फर्क पड़ेगा क्या बेटा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ए गुणा बी बराबर होता है बी गुणा ए के। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं कि बी संक्रिया ए। तो पता चला कि साहब ए संक्रिया बी बराबर है किसके? बी संक्रिया ए के। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो संक्रिया है ये द्विआधारी द्विआधारी क्रम विनिमय क्रम विनिमय संक्रिया है, क्रम विनिमय संक्रिया है। यह आ गया साहब, ये द्विआधारी क्रम विनिमय संक्रिया है। अब बात करें अपन इसकी साहचर्यता की, तो यहां पर देखें अपन साहचर्यता, साहचर्यता, साहचर्यता में क्या है साहब कि अपने को तीन अवयव लेने हैं। कौन कौन से? ए, बी और सी। ये विद्यमान होने चाहिए कहां से? क्यू से। कहां से लिए अपन ने इनको? क्यू से। क्यू क्या है? परिमेय संख्याओं का समुच्चय। ठीक बेटा, अब बात आती है अपने पास में कि संक्रिया ये है ए संक्रिया बी और संक्रिया सी, ऐसे ए संक्रिया बी संक्रिया सी। अब यहां पर अगर अपन देखें तो ए को तो ऐसे ही रहने दो, बी का गुणा करा सी से और उसमें जोड़ दिया ए, यही तो है। संक्रिया क्या कहती है कि प्रथम अवयव और द्वितीय अवयव का गुणा करो और उसमें एक जोड़ दो, वही करा मैंने। ठीक है, अब यहां पर अपने पास में ये प्रथम अवयव हो गया, ये द्वितीय अवयव हो गया, इन दोनों का गुणा करा तो देखना ए बी सी और प्लस ए और प्लस का ए, ये आ गया भाई। इन दोनों का गुणा करा और उसमें एक जोड़ दिया। ठीक है बेटा, अब यहां पर आया साहब इसी प्रकार ए संक्रिया बी और संक्रिया सी, तो यहां पर पहले मैं ए और बी में संक्रिया लगाऊंगा तो ए गुणा बी और प्लस एक, फिर संक्रिया सी। अब यहां पर देखो आप, ये प्रथम अवयव है और ये द्वितीय अवयव है, तो ये आ गया अपने पास में A B C plus C और साहब प्लस एक। यहां पर देखो आप, कभी इसको देखो कभी इसको देखो, A B C A B C बिल्कुल सही है। ए, अरे ये अलग आ गया देखो, ए और ये सी, तो इसका मतलब ये दोनों बराबर नहीं है। तो यहां पर अपन क्या कहेंगे बेटा कि ए संक्रिया बी संक्रिया सी बराबर नहीं है किसके? ए संक्रिया बी और संक्रिया सी के, ये दोनों बराबर नहीं है। तो इसका मतलब जो संक्रिया है ये द्विआधारी, द्विआधारी, द्विआधारी साहचर्य, साहचर्य संक्रिया नहीं है।
संक्रिया नहीं है। मतलब ये क्रम विनिमय तो है, परंतु क्या नहीं है, साहचर्य नहीं है। ठीक है बेटा, ये अपने पास में दूसरा प्रश्न समाप्त। अब आते हैं अपन तीसरे प्रश्न में। ये बड़ा मजेदार प्रश्न है साहब, अलग है, बिल्कुल अलग हटके। इससे आपको एक संक्रिया सारणी बनाने को मिलेगी। क्या है साहब, समुच्चय नाम दे देते हैं इसका, समुच्चय ए, एक दो तीन चार पांच में ए। अब ये संक्रिया का इन्होंने नया चिन्ह बना रखा है, ए संक्रिया बी, और इसमें क्या है कि निम्नतम ए बी द्वारा, मतलब ए और बी में जो छोटा होगा उसको बताना है अपने को। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहले इसका हल निकालने के लिए अपने क्या काम करा बेटा, हल ये आया अपने पास में दिया है, क्या क्या दिया है मेरे लाल, दिया है यहां पर समुच्चय ए, इसका नाम रख लिया अपन ने समुच्चय एक दो तीन चार पांच, ये आ गया समुच्चय ए के अंदर अभी अब क्या है, एक दो तीन चार पांच। अब सब संक्रिया क्या है, तो यहां पर ए संक्रिया बी, ठीक है, और ये बराबर है ए व बी का निम्नतम, ए बी का निम्नतम, निम्नतम यह है, मतलब ए और बी में जो निम्नतम छोटा होगा उसको लेना है अपने को। अब द्विआधारी संक्रिया तो ये बताती है कि साहब ए बी समुच्चय से लेना है, बी भी समुच्चय से लेना है, और उनका जो निम्नतम आएगा वो भी समुच्चय ए में होना चाहिए, तब जाके अपना काम समाप्त होगा। तो इसके लिए अपने को क्या काम करना है, एक संक्रिया सारणी बनाने, बड़ा मजा आएगा देखो आप। संक्रिया सारणी बनाने के लिए आपने ऐसे लाइन खींची, ढन टन टन, और ये ढन टन टन, ये है अपने पास में संक्रिया। अब यहां पर ये समुच्चय ए लिखा, एक दो तीन चार, ठीक है, और ये पांच, एक दो तीन चार पांच, ये समुच्चय ए। यहां से अपन क्या लेंगे, अवयव ए, ये है एक दो तीन चार और ये पांच, ये भी क्या है समुच्चय ए। यहां से अपन लेंगे अवयव बी, यहां से तो अवयव ए और यहां से अवयव बी। अब आप क्रिया कराते हैं, संक्रिया देखो आप, एक संक्रिया एक, मतलब इसको ए मान लो या इसको ए मान लो, किसी को भी ए मान लो, मैंने इसको ए माना और इसको बी माना, तो एक संक्रिया एक क्या कह रहा है, ए और बी का निम्नतम, एक और एक में छोटा कौन है, निम्नतम कौन है? एक, तो ये लिख दिया एक। अच्छा, एक और दो में छोटा कौन है? एक। एक और तीन में छोटा कौन है? एक। एक और चार में छोटा कौन है? एक। एक और पांच में छोटा कौन है? एक। ऐसे ही देखो आप, दो और एक में छोटा कौन है बेटा? एक। दो और दो में छोटा कौन है? दो। दो और तीन में छोटा कौन है? दो। दो और चार में छोटा कौन है? दो। और दो और पांच में छोटा कौन है? दो। फिर आए तीन पर, तीन और एक में छोटा कौन है? एक। तीन और दो में छोटा कौन है? दो। तीन और तीन में छोटा कौन है? तीन। तीन और चार में छोटा कौन है? तीन। तीन और पांच में छोटा कौन है? तीन। फिर आए चार और एक में छोटा कौन है बेटा? एक। चार और दो में छोटा कौन है? दो। चार और तीन में छोटा कौन है? तीन। चार और चार में छोटा कौन है? चार। चार और पांच में छोटा कौन है? चार और पांच में छोटा कौन है बेटा? चार। अब आए अपन पांच और एक में छोटा कौन है? एक। पांच और दो में छोटा कौन है? दो। पांच और तीन में छोटा कौन है? तीन। पांच और चार में छोटा कौन है? चार। पांच और पांच में छोटा कौन है? पांच। ये बन गई अपने पास में संक्रिया सारणी। कैसे इनके बीच में संक्रिया कराते जाए और जो मान प्राप्त हो वो लिखते जाए। अब यहां पर देख के पता चला कि इस संक्रिया में जो भी मान प्राप्त हुए वो सब समुच्चय ए के अवयव हैं। इसका मतलब ये संक्रिया द्विआधारी संक्रिया तो है ही, और साथ के साथ में क्या हुआ, अपन ने एक संक्रिया सारणी बना दी। ये आ गई साहब संक्रिया सारणी। ठीक है, क्यों? पहले इन्होंने कहा है कि परिभाषा द्विआधारी संक्रिया पर विचार कीजिए, मतलब अपने को पहले ये बताना है कि ये द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। तो मैंने ए बी समुच्चय ए से लिया, बी समुच्चय बी से लिया, सॉरी ए से लिया, ए समुच्चय ए से और बी भी समुच्चय ए से, और जब इनके बीच में संक्रिया कराई तो वो भी कहां पर आई? समुच्चय ए में। तो इसका मतलब संक्रिया जो है वो द्विआधारी संक्रिया है। और ये कौन है बेटा? ये है संक्रिया सारणी, ये है संक्रिया सारणी। और यहां पर जो इसका हल प्राप्त होगा ये यहां लिख देंगे अपन, ये संक्रिया द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया है। ठीक है मेरे लाल, ये द्विआधारी संक्रिया है। तीसरा क्वेश्चन बड़ा मजेदार क्वेश्चन था साहब। अब आते हैं अपन चौथे प्रश्न पर आते हैं साहब। चौथे प्रश्न में क्या दे रखा है देखो आप यार, अरे कहां चला गया, हाँ भाई, इसमें दे रखा है कि एन में, एन का मतलब यहाँ पर है प्राकृत संख्याओं का समुच्चय, ए संक्रिया बी, ए तथा बी का एलसीएम। एलसीएम का मतलब क्या होता है बेटा? लघुत्तम समापवर्त्य। क्या होता है? लघुत्तम समापवर्त्य। ठीक है, परिभाषित है। लघुत्तम समावर्त्य तो जानते हो ना, वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें दिए गए समूह का पूरी पूरी बार भाग जाता है। ठीक, तो यहां पर क्या क्या बताना है अपने को? पहली चीज पांच संक्रिया सात का मान बताना है, बीस संक्रिया सोलह का मान बताना। ठीक है साहब, यहीं से स्टार्ट करते हैं। नंबर एक, हाँ भाई क्या बताना है अपने को? पांच संक्रिया सात। तो सबसे पहले क्या दिया है देखना जरा, दिया है, दिया है साहब ए संक्रिया बी, ये है ए तथा बी का एलसीएम। इतनी अंग्रेजी चल जाएगी ना बेटा, लघुत्तम समावर्त्य को क्या लिख रहा है? एलसीएम। ठीक, अब यहां पर पहले पूछ रहा है वो कि पांच संक्रिया सात, तो ये आया पांच संक्रिया सात। अब पांच तथा सात का एलसीएम क्या होगा मेरे लाल? पांच तथा सात का एलसीएम होगा कितना? पैंतीस। पांच और सात का एलसीएम क्या हुआ बेटा? पैंतीस, क्योंकि पैंतीस में पांच का भाग भी जाएगा और सात का भाग भी जाएगा। ठीक, और ये पैंतीस जो है ये प्राकर संख्याओं के समुच्चय में विद्यमान है। बिल्कुल सही बात है साहब। इसी प्रकार इसमें दूसरा भी दे रखा है, ये तो पहले का ए और बी देखो, बी में क्या दे रखा है बेटा? ये है अपने पास में बीस संक्रिया सोलह। अब साहब यहां पर बीस तथा बीस तथा सोलह का एलसीएम। अब कई बालक तो भूल गए होंगे, क्योंकि वो एलसीएम निकालना ही भूल गए, एलसीएम कैसे निकालते हैं। ठीक है, आप एलसीएम जब आपने सीखा था, जब आप छोटे बच्चे थे, बड़ी शरारत करते थे, ठीक है, तब सीखा था साहब। कैसे निकालते थे बेटा? देखो आप ऐसे लिखते थे, यहां लिखा बीस और ये लिखा सोलह। सबसे पहले दो से भाग लगाते थे, ये आ गया दस और ये आ गया अपने पास में आठ। फिर दो का भाग लगाते थे तो यहाँ आ गया पांच और ये आ गया चार। फिर दो का भाग लगाते थे तो यहाँ आ गया पांच और यहाँ आ गया दो। फिर दो का भाग लगाया तो यहाँ पर आ गया पांच और यहाँ आ गया एक। फिर पांच का भाग लगाया, ये आ गया एक।
फिर इन सब का गुणा करते थे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह पंजे अस्सी। तो इसका एलसीएम क्या आ गया बेटा? इसका एलसीएम आ गया अस्सी, ये आ गया साहब। ठीक है, तो अपना इसका पहला सवाल जो है वो कंप्लीट। ठीक, दूसरे में क्या कह रहा है, क्या संक्रिया क्रम विनिमय है? क्या संक्रिया क्रम विनिमय है? तो उसकी जांच करने गए साहब कि क्रम विनिमय है कि नहीं है। हाँ भाई, दूसरे में क्या कह रहा है वो कि साहब ए संक्रिया बी, ए तथा ए तथा बी का एलसीएम यही है, और अपने को ये जांच करनी है कि ये क्रम विनिमय है कि नहीं है। अब क्रम विनिमयता के लिए क्या होता है साहब, ए संक्रिया बी बराबर होनी चाहिए बी संक्रिया ए के। तो उसके लिए अपन क्या काम करें साहब, क्रम विनिमयता, क्रम विनिमयता, विनिमयता। हाँ भाई, यहां से ए और बी दो अवयव लिए कहां से, समुच्चय एन से, प्राकर संख्याओं के समुच्चय। अब साहब ए और संक्रिया बी, ए तथा बी का एलसीएम, ठीक है। तो बेटा ए तथा बी का एलसीएम, जैसे अभी अपन ने निकाला पांच और सात का एलसीएम क्या आया था, पैंतीस। तो सात और पांच का एलसीएम भी क्या आएगा, पैंतीस। भाई एलसीएम ऐसे अवयव बदलने पर थोड़ी ना बदलेगा। तो यहां पर आएगा बी तथा बी तथा ए का एलसीएम, ये भी सेम आएगा। तो इसका मतलब ए संक्रिया बी, ए संक्रिया बी बराबर है बी संक्रिया ए के। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो संक्रिया है ये द्विआधारी, द्विआधारी क्रम विनिमय, क्रम विनिमय, विनिमय संक्रिया है, क्रम विनिमय संक्रिया है, द्विआधारी क्रम विनिमय संक्रिया है। अब बात करते हैं अपन साहचर्य की। तीसरे में क्या कह रहा है ये कि क्या ये संक्रिया साहचर्य है? साहचर्य में क्या देखते हैं, ए संक्रिया कोष्टक में बी संक्रिया सी बराबर होना चाहिए कोष्टक में ए संक्रिया बी और संक्रिया सी के। तो यहां पर तीसरे में देखो साहब, तीसरा क्या है साहब, साहचर्य, साहचर्य, साहचर्यता लिख दो सर, इसकी जांच करें ना, साहचर्यता। यहाँ पर ए, बी और सी ये विद्यमान है कहां पर? समुच्चय एन में। कहां पर विद्यमान है बेटा? समुच्चय एन में। अब अपन क्या काम कर रहे हैं <clears throat> कि ए संक्रिया और साहब बी संक्रिया सी, सबसे पहले ए संक्रिया और बी तथा सी का एलसीएम, सी का एलसीएम ये आ गया साहब। अपन इसको मान लेते हैं कि माना वो डी है, ठीक है, वो क्या है? डी। तो अब अपने पास में ए और डी का एलसीएम, ए तथा डी का एलसीएम, ए तथा डी का एलसीएम मतलब ऐसी संख्या आएगी जिसमें ए का भी भाग जाए, बी का भी जाए और सी का भी जाए। अब इसी प्रकार से अगर ए संक्रिया बी और संक्रिया सी ये आता है तो ए तथा बी का एलसीएम, ए तथा बी का एलसीएम ये हो गया, ठीक है। और यहां पर आए अपने पास में संक्रिया सी, इसको मान लिया अपन ने एक्स, तो ये आएगा अपने पास में एक्स तथा सी का एलसीएम, सी का एलसीएम। तो इसका मतलब भी यह है कि यहाँ जो संख्या आएगी उसमें ए का भी भाग जाएगा, बी का भी भाग जाएगा और सी का भी भाग जाएगा, एक ही बात है। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों कैसे होंगे बेटा? बराबर। इसलिए ए संक्रिया बी संक्रिया सी बराबर होगा ए संक्रिया बी और संक्रिया सी के। ये अब जब ये बराबर है तो अपन कहेंगे कि साहब जो संक्रिया है ये द्विआधारी, द्विआधारी साहचर्य, साहचर्य संक्रिया है, द्विआधारी साहचर्य संक्रिया है। क्यों? क्योंकि साहब ये दोनों बराबर है। अब बात आती है अपने पास में, तीन हो गए, चौथे नंबर पे क्या दे रखा था देखें भाई, यह है इसमें तत्समक अवयव ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब इसमें अपन देखते हैं चौथे भाग को, क्या है वो तत्समक अवयव है कि नहीं है और है तो कौन है। तो यहां पर आए अपन, पहली बात चौथे नंबर का है ये भाग, तो यहां पर दिया है, क्या दिया था बेटा? ये दिया है अपने को कि ए संक्रिया बी बराबर है ए तथा बी का एलसीएम, है ना, ये तो प्रश्न है अपने पास में। अब अपन बात करें तत्समक अवयव की, तो यहां पर लिखा मैंने तत्समक, तत्समक अवयव, इसकी बात करनी है साहब, इसकी जांच करनी है कि है कि नहीं है और है तो कौन सा है। मान लिया अपन ने, माना माना तत्समक अवयव, तत्समक अवयव क्या है? अवयव ई है, अवयव बराबर ये मान लिया साहब। अब तत्समक अवयव क्या होता है बेटा? तत्समक अवयव जो क्रिया में भाग तो ले परंतु असर कुछ नहीं डाले, जो क्रिया में भाग तो ले परंतु असर कुछ नहीं डाले, उसको कहते हैं अपन तत्समक अवयव। तो परिभाषा क्या कहती है बेटा? परिभाषा से, परिभाषा से परिभाषा ये कहती है कि साहब ए संक्रिया ई बराबर क्या मिले? ए। कि ए और ई में अगर संक्रिया कराते हो तो अपने को क्या मिलना चाहिए? ई मिलना चाहिए। सॉरी, ए और ई में संक्रिया कराते हो तो क्या मिलना चाहिए अपने को? ए मिलना चाहिए। अब साहब यहां पर ए तथा ई का एलसीएम क्या आएगा बेटा? या ए। अब ऐसा कौन सा अवयव है जिसका किसी अवयव के साथ एलसीएम लिया जाए तो वही अवयव हो? तो देखो आप एक और पांच का एलसीएम लो तो क्या आएगा अपने पास? पांच। एक और सात का एलसीएम लो क्या आएगा? सात। एक और तीन का एलसीएम लो क्या आएगा? तीन। एक और पंद्रह का एलसीएम लो क्या आएगा? पंद्रह। मतलब एक का किसी के साथ भी एलसीएम लो तो अपने को वही अवयव प्राप्त होगा। इसका मतलब इस संक्रिया का तत्समक अवयव कौन है? इस संक्रिया का तत्समक अवयव है संक्रिया का तत्समक अवयव, तत्समक अवयव क्या है बेटा? ध्यान दें, ई बराबर एक है। क्यों? एक का किसी के साथ भी आप एलसीएम लो तो अपने को क्या प्राप्त होगा? वही संख्या प्राप्त होगी। ठीक है बेटा, ये तत्समक अवयव की कहानी भी खत्म होगी। पांचवें नंबर पे ये कह रहे हैं अपने से कि साहब इसका प्रतिलोम भी ज्ञात करो साहब, कि क्या इसका प्रतिलोम अवयव है, वो भी देखते हैं साहब, प्रतिलोम अवयव है कि नहीं है, ये बात की जांच करते हैं। ठीक है बेटा, तो देखें भाई यहां पर पांचवें नंबर पर, ठीक है, प्रतिलोम अवयव, प्रतिलोम अवयव। हाँ भाई, अब बात करते हैं अपन प्रतिलोम अवयव की। अब प्रतिलोम अवयव क्या है सर? मान लिया अपन ने, माना माना प्रतिलोम अवयव, अवयव, कोई नाम रख देते हैं इसका, अवयव बराबर x रख लिया सर। प्रतिलोम अवयव क्या मान लिया अपन ने, x। अब परिभाषा ये कहती है कि अपना जो अवयव है और प्रतिलोम अवयव जो है, इसके बीच में अगर संक्रिया कराई जाए तो अपने को तत्समक अवयव प्राप्त हो। परिभाषा क्या कहती है बेटा, परिभाषा, परिभाषा से, परिभाषा क्या कहती है कि ए संक्रिया और ये प्रतिलोम अगर ये कराया जाए तो अपने को तत्समक अवयव प्राप्त हो। ये तत्समक अवयव अपन ने क्या मान रखा है, ई। मतलब ये है कि ए तो अपना अवयव है और एक्स जो अपन ने प्रतिलोम मान रखा है, ए और एक्स में अगर आप संक्रिया कराओ तो अपने को तत्समक अवयव प्राप्त हो, ये बताना है साहब। तो यहां पर क्या हुआ बेटा, ए तथा एक्स का एलसीएम, ए तथा एक्स का एलसीएम, ई का मान क्या है इसमें, तत्समक अवयव क्या है बेटा, एक। अब आप ये देखो कि दो संख्याओं का एलसीएम एक कब आएगा, तो बेटा यह तभी संभव है जब ए और एक्स दोनों का मान एक हो, इसके अलावा कभी संभव नहीं है। यह तभी संभव है, यह तभी संभव है, संभव है जब a बराबर x बराबर एक हो, और किसी स्थिति में यह संभव नहीं है। अतः इसका प्रतिलोम अवयव विद्यमान नहीं है। संक्रिया में जो है, संक्रिया का प्रतिलोम अवयव विद्यमान नहीं है। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब यह है अपने पास में पांचवा प्रश्न। ये कह रहा है एक दो तीन चार पांच, ए संक्रिया बी, ए तथा बी का एलसीएम द्वारा परिभाषित संक्रिया एक द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। अपने को ये बताना है कि ये संक्रिया जो है ये द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। बड़ा पप्पू टाइप प्रश्न है साहब, है ना। ये तो पहले आना चाहिए, पांचवें नंबर पे दे दिया इन्होंने। चलो कोई बात नहीं, अपने को तो भैया हल ज्ञात करना है। तो देखें साहब, दिया है, गणित तीन ही बातों पर आधारित होती है बेटा, क्या दे रखा है, क्या ज्ञात करना है और कैसे ज्ञात करना है। तो यहाँ पर एक समुच्चय दे रखा है, यह है साहब एक दो तीन चार पांच, ठीक है। अब साहब संक्रिया दे रखी है, ए संक्रिया बी, यह है साहब ए तथा बी का एलसीएम, ए तथा बी का एलसीएम, यह है साहब ए तथा बी का एलसीएम। अब अपने को ये बताना है कि ये जो संक्रिया है ये द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। क्या बेटा, ये द्विआधारी संक्रिया है कि नहीं है। अब द्विआधारी संक्रिया की जांच कैसे करते हैं कि साहब एक अवयव लिया अपन ने समुच्चय ए से, दूसरा अवयव लिया अपन ने समुच्चय ए से, दोनों के बीच में संक्रिया कराई और जो संक्रिया कराने पर मान प्राप्त हुआ अगर वो इस समुच्चय ए में है तो तो संक्रिया द्विआधारी संक्रिया है, और अगर नहीं है तो द्विआधारी संक्रिया नहीं है। तो मैंने क्या काम करा, तरकीब नंबर तेरह आइटम नंबर चौदह लगा दिया कि साहब ए बराबर मैंने अवयव लिया साहब यहां से तीन, और ये तीन जो था ये ए के अंदर विद्यमान था, ठीक है। इसी प्रकार मैंने एक अवयव लिया पांच और ये भी समुच्चय ए में विद्यमान है। अब मैंने क्या काम करा कि तीन और पांच के बीच में संक्रिया कराई, तो यहां पर संक्रिया क्या थी कि तीन तथा पांच का एलसीएम, पांच का एलसीएम, यह आ गया तीन तथा पांच का एलसीएम। अब तीन तथा पांच का एलसीएम है तो ऐसी स्थिति में तीन और पांच का एलसीएम क्या है बेटा, पंद्रह। अच्छा ये बताओ ये पंद्रह जो है इस समुच्चय ए में विद्यमान है क्या? तो पता लगा कि भैया ये तो विद्यमान नहीं है समुच्चय ए में, तो इसका मतलब जो अपनी संक्रिया थी ये द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया नहीं है। ये जो अपनी संक्रिया है ये द्विआधारी संक्रिया नहीं है। ठीक है बेटा, वेरी आसान। आगे चलते हैं। हाँ भैया, अब अपने को छठे प्रश्न में क्या दे रखा है वो देखो आप। छठे प्रश्न में दे रखा है ए संक्रिया बी, ए तथा बी का एचसीएफ द्वारा परिभाषित एक द्विआधारी संक्रिया है। मतलब इन्होंने कह दिया कि एन में ये एक द्विआधारी संक्रिया है। क्या ये क्रम विनिमय है, क्या ये साहचर्य है, क्या एन इस द्विआधारी संक्रिया में कोई तत्समक अवयव का अस्तित्व है कि नहीं है। मतलब अपने को एचसीएफ में ये दे दिया कि ये द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है। अब अपने को ये बताना है कि ये जो संक्रिया है ये क्रम विनिमय है क्या, साहचर्य है क्या, और इसका तत्समक अवयव विद्यमान है क्या, ये चीज बतानी है। ठीक है बेटा, तो आते हैं मैदान में। यहां पर सबसे पहले है हल।
दिया है, क्या दिया है मेरे लाल? ये दिया है कि साहब ए संक्रिया बी और ए तथा बी का एचसीएफ। भैया यहाँ पे एचसीएफ आ गया, ठीक है, एचसीएफ और काय में है साहब ये एन में है ना, प्राकर संख्याओं के समुच्चय में। एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसका जिसका दिए गए समूह में पूरी पूरी बार भाग चला जाए। एलसीएम में जिसमें दिए गए समूह का पूरी पूरी बार भाग चला जाए, इसमें है जिसका दिए गए समूह में पूरी पूरी बार भाग चला जाए। ये अंतर है साहब एचसीएफ और एलसीएफ। अब अपने को जांच करनी है क्या ये क्रम विनिमय है, तो नंबर एक यहां पर आया अपन नंबर एक में क्या क्रम विनिमयता, क्रम विनिमयता, ठीक है। क्रम विनिमयता में क्या काम करना है साहब, देखना आप, ए और बी मैंने दो अवयव लिए कहां से, एन से, एन प्राकर संख्याओं के समुच्चय से। अब मैंने इनके बीच संक्रिया कराई, ए संक्रिया बी। अब ए संक्रिया बी क्या है, ए तथा बी का एचसीएफ। अब ए और बी का जो एचसीएफ होगा तो बी और सी का भी एचसीएफ वही होगा, सॉरी बी ए और बी का जो एचसीएफ होगा तो बी और ए का एचसीएफ भी वही होगा। तो यहां पर बी तथा ए का, ए का एचसीएफ यह आ गया, बी तथा ए का एचसीएफ। तो इसका मतलब ये हुआ कि ए संक्रिया बी बराबर है बी संक्रिया ए के। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो ये संक्रिया है ये द्विआधारी, द्विआधारी क्रम विनिमय, द्विआधारी क्रम विनिमय विनिमय संक्रिया है, द्विआधारी क्रम विनिमय संक्रिया है। ठीक है बेटा, ये क्रम विनिमयता सिद्ध कर दिया अपन ने। अब आते हैं अपन दूसरी चीज, साहचर्यता। साहचर्यता, साहचर्यता में क्या है साहब कि अपन ने तीन अवयव लिए ए बी सी, और कहां से लिए वो समुच्चय एन से। ठीक है, तो अपने को ये बताना है कि ए संक्रिया बी संक्रिया सी, ये ए संक्रिया, अब बी तथा सी का एचसीएफ, एचसीएफ, ठीक है। मान लो आप डी मान लो सर, माना वो क्या है डी, ठीक है। अब यहां पर ए तथा डी का एचसीएफ, डी का एचसीएफ, तो यहां पर जो अवयव प्राप्त होगा उस अवयव का ए में भी भाग पूरी पूरी बार जाएगा, बी में भी भाग पूरी पूरी बार जाएगा और सी में भी भाग पूरी पूरी बार जाएगा, ठीक है। एचसीएफ निकाल अपन। अब अगर मान लो इसकी बात करें, ए संक्रिया बी और संक्रिया सी, ठीक है, तो यहां पर आए अपन ए संक्रिया बी संक्रिया सी, तो ए तथा बी का, ए तथा बी का एचसीएफ ये हो गया, और संक्रिया सी। अब ए तथा मान लो यहां पर एक्स है, ठीक है, एक्स मान लिया, तो एक्स तथा सी का, एक्स तथा सी का एचसीएफ, तो यहां पर जो अवयव प्राप्त होगा उसका अवयव ए में भाग पूरी पूरी बार जाएगा, अवयव बी में भाग पूरी पूरी बार जाएगा और अवयव सी में भी भाग पूरी पूरी बार जाएगा, ठीक है बेटा। अब क्या हुआ कि जब ऐसी स्थिति आ जाती है तो ये दोनों देखो आप, बात तो एक ही, ए का बी, ए में, बी में, सी में, तीनों में भाग पूरी पूरी बार जा रहा है, इसमें भी ऐसा ही हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि साहब ये दोनों क्या है बराबर, ए संक्रिया बी संक्रिया सी बराबर है ए संक्रिया बी और संक्रिया सी बराबर है। इसका मतलब अपन क्या कह देंगे, संक्रिया द्विआधारी, द्विआधारी, द्विआधारी साहचर्य, साहचर्य संक्रिया है, द्विआधारी साहचर्य संक्रिया है, ये हो गया सब, ठीक है। अब तीसरी बात क्या कह रहा है इसमें, ये तीसरी बात ये कह रहा है कि साहब ये बताओ कि इसमें, हाँ भाई, तीसरी बात अपने से ये कह रहा है कि क्या इसमें तत्समक अवयव विद्यमान है, इसकी जांच करवाना। अब तत्समक अवयव विद्यमान है तो उसके लिए यहां लिख लेते हैं साहब, ठीक है। नंबर तीन, तत्समक अवयव, तत्समक अवयव, तत्समक अवयव बेटा अभी बताया था अपन ने, तत्समक अवयव क्या होता है, जो क्रिया में भाग तो ले परंतु असर कुछ नहीं डाले। मान लिया, माना तत्समक अवयव, अवयव ई है। माना तत्समक अवयव क्या है? ई। अब साहब परिभाषा से परिभाषा से ए संक्रिया ई बराबर ए तथा ए तथा ई का एचसीएफ क्या आ जाए बेटा? ए आ जाए। मतलब ए और ई का एचसीएफ निकालें तो ए आ जाए, तो ये संभव नहीं है। ऐसा कोई अवयव विद्यमान नहीं है जिसका एचसीएफ निकाला जाए और ए आ जाए, क्योंकि जब दो संख्याएं आपस में नहीं मिलती हैं तो उनका एचसीएफ क्या आता है? एक। ठीक है, वो स्वयं कभी नहीं आ सकता, तो ऐसा कोई अवयव विद्यमान नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि संक्रिया संक्रिया में में तत्समक अवयव तत्समक अवयव का अस्तित्व नहीं है, का अस्तित्व नहीं है। ये हो गया बेटा। ये अपने पास में ये बता दिया कि साहब इस संक्रिया के लिए तत्समक अवयव का कोई अस्तित्व नहीं है। ठीक है बेटा, अपन ने ये प्रश्नावली एक दशमलव चार देखी। ठीक है, अब कल अपन पढ़ेंगे पाठ दो प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। तब तक के लिए धन्यवाद।